Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shahi tutorials. मैं पंकज सिंह शाही के साथ आज आप लोगों को science का एक टॉपिक पढ़ाऊंगा जिसका नाम है microorganism friend and foe. Okay, microorganisms a teeny living things that you can only see with a special equipment microscope called microorganisms. Okay, तो microorganism क्या है? ओके, microorganism क्या है? एक बहुत ही स्मॉल थिंग्स होते हैं जो माइक्रोस्कोप की हेल्प से हमें दिखाई देते हैं, हमारे आईज से हमें अपेयर नहीं होते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं मॉइस्चर एरिया में जैसे फफूंद लग जाती है, फंगस लग जाती है, उसको फंगी कहते हैं, या ब्रेड में जो फंगस लग जाती है वो भी क्या है, एक microorganisms होते हैं। ठीक है, तो microorganisms में mostly bacteria, fungi, protozoa and algae आते हैं। वायरस हमने इसमें रेड मार्कर से लिखा है, तो जो वायरस होते हैं वो एक सब माइक्रोस्कोपिक इन्फेक्शस एजेंट होते हैं जो क्या करते हैं, प्लांट्स, एनिमल एंड बैक्टीरिया को इन्फेक्शन करते हैं। ठीक है, और जो वायरस होता है वो नॉन सेलुलर होता है, इसलिए उसको microorganisms के कैटेगरीज में नहीं रखा जाता है, उसको और भी क्या रखा जाता है, सब माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स के टर्म्स में रखा जाता है। ओके, जैसे कोरोना वायरस है वो भी क्या है, एक वायरस है जो कि लिविंग के साथ लिविंग जैसा बिहेवियर करता है, नॉन लिविंग के साथ नॉन लिविंग जैसा बिहेवियर करता है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि where do microorganism live. देखो बच्चों, microorganisms जो होते हैं वो everywhere, microorganisms are found everywhere, कहीं पर भी पाए जाते हैं microorganism. मोस्टली क्या होते हैं, सिंगल सेल के होते हैं, जैसे बैक्टीरिया है, एल्गी है, प्रोटोजोआ है, बट सम क्या होते हैं, कुछ क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर भी होते हैं, जैसे एल्गी एंड फंगी। ओके, हमने डायग्राम में दे रखा है, ये ऊपर क्या है, सब बैक्टीरियाज हैं, एंड सेकंड इधर एल्गी, then प्रोटोजो प्रोटोजोन्स हैं। ओके, तो नीचे सबसे नीचे क्या है, ये फंगी है। तो जो भी microorganisms होते हैं वो एवरीवेयर प्रेजेंट होते हैं, जहाँ उनको अपना हैबिटेट मिलता है वो वहाँ क्या करते हैं, ग्रो करना स्टार्ट करते हैं। और मोस्टली जो microorganisms होते हैं वो रैपिडली ग्रोथ करते हैं। ओके, तो रैपिडली ग्रोथ करते हैं तो ह्यूमन बींग्स के लिए बेनिफिशियल भी हैं, बट ह्यूमन बींग्स के लिए and plants and animals and bacteria के लिए हार्मफुल भी हैं। ओके, तो इस तरह से क्या है कि और जो microorganisms हैं वो एवरीवेयर प्रेजेंट रहते हैं, अपना हैबिटेट देखते ही वो वहाँ सर्वाइव करना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं वायरस से। ठीक है, जो कि क्या है कि इन microorganisms के बिल्कुल अलग है, विदाउट सेल से बना होता है, कैप्सिड एक प्रोटीन का बना होता है, कैप्सिड प्रोटीन का बना होता है। सबसे पहले वायरस को रशियन साइंटिस्ट इवानोवस्की ने क्या किया था, डिस्कवर किया था। और वायरस क्या है, नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, इन्फेक्शियस होता है, बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, प्लांट को करता है, एनिमल्स को करता है। ठीक है, और मिली माइक्रोन्स में इसको क्या किया जाता है, मेजर किया जाता है। ठीक है, zero point one two Okay, zero point one milli micron और थ्री हंड्रेड मिली माइक्रोन के समथिंग क्या होती है, इसका डायमीटर होता है। ओके, तो इसका जो साइटोप्लाज्म है ये किसी भी लिविंग बीइंग के बॉडी में पहुंचता है तो वहाँ पर क्या करता है, replication. Replication means same type की कॉपीज बनाने लगता है। इसलिए कोरोना वायरस को क्या कहते हैं, उसकी चेन तोड़ दो, ठीक है। तो कोरोना वायरस भी क्या है, इसी तरह से क्या है, एक वायरस की कैटेगरी का ही है, जिससे क्या हो रहा है कि वो किसी भी एनिमल में, किसी भी ह्यूमन की बॉडी में पहुंच रहा है तो हम मल्टीप्लिकेशन कर रहा है, मीन्स अपनी जैसे बहुत सारे वायरस बना रहा है, लेकिन जैसे ही वो नॉन लिविंग में जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसकी ये कैपेसिटी दूर हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे वायरसेज हैं जो क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स को, एनिमल्स को, प्लांट्स में डिजीज़ कॉज करते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं microorganism and us. हम और microorganism का क्या रिलेशन है, हमारा साथ friendly रिलेशन देखते हैं हम, ठीक है। तो friendly रिलेशन में हम देखते हैं कि जो microorganism होते हैं वो क्या करते हैं, वो ह्यूमन बींग्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जैसे मिल्क को कर्ड में चेंज करना, जैसे सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करना, जैसे एटमॉस्फेयर में जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसको डिग्रेड करना, डिकम्पोज कर देना, ठीक है। इसलिए इनको क्या कहते हैं, सफाई वाला ऑर्गेनिजम्स के नाम से भी जाना जाता है, सफाई वाला microorganisms. ओके, तो इस तरह से क्या होता है कि बहुत सारे क्या है इनके friendly role हैं। हम स्टार्ट करते हैं friendly roles of microorganisms में making curd and bread. Okay, तो लैक्टोबैसिलस एक बैक्टीरिया है जो क्या करता है, मिल्क को कर्ड में चेंज करता है। और कुछ और भी बैक्टीरिया होते हैं जो cheese, pickles and other food items को बनाने में हेल्प करते हैं। ओके, जैसे बेकरी का जो भी सामान होता है ना, यानी कि बेकरी के जो प्रोडक्ट होते हैं जैसे बन, बिस्किट वगैरह वगैरह, ब्रेड, तो इनको जो मेकिंग की जाती है वो ईस्ट, ईस्ट एक फंगी होता है, तो ईस्ट को पाउडर के फॉर्म में कलेक्शन कर दिया जाता है, स्टोर किया जाता है और उसको फिर क्या किया जाता है, किसी भी डो के साथ मिक्सअप करके उसको सॉल यानी कि उसको फुलाने का काम करता है। उसके अंदर क्या भर जाती है, ईस्ट का पाउडर उसको क्या करता है, फुला देता है। तो यानी कि ईस्ट क्या हो गया, एक टाइप का फंगी हो गया, ठीक है। दूसरा इसमें कॉमर्शियल यूज। कॉमर्शियल यूज का मतलब लार्ज स्केल में किसी भी चीज़ को लार्ज स्केल में प्रोडक्शन कॉमर्शियल यूज कहलाता है, ठीक है। किसी भी चीज़ को लार्ज स्केल में प्रोड्यूस करेंगे तो वो क्या होगा, कॉमर्शियल प्रोडक्शन। तो alcohol, wine, acetic acid, vinegar, ये चीज़ें क्या की जाती हैं, ईस्ट यानी कि कोई भी ग्रेन्स हैं उनमें ईस्ट मिलाकर वो क्या करता है, फर्मेंटेशन की प्रोसेस करता है, जिससे क्या बनती है, लार्ज स्केल में इनका प्रोडक्शन होता है, ठीक है। जैसे शुगर क्या करता है, sugar has been converted into alcohol by yeast. Yeast क्या करेगा, शुगर को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। ग्रेन्स में बार्ले, वीट, राइस है, इनमें जो भी शुगर होता है वो शुगर को ईस्ट क्या करता है, अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है। ओके, और the process of conversion of sugar into alcohol ये कहलाती है फर्मेंटेशन। और फर्मेंटेशन को सबसे पहले लुइस पास्चर ने 1857 में डिस्कवर किया था। ओके, नेक्स्ट पहुंचते हैं हम friendly role of microorganism किसमें, medicinal use. Okay, you know about antibiotics. Antibiotic एक ऐसी मेडिसिन होती हैं जो अगेंस्ट बॉडी, किसी भी अनदर बॉडी के अगेंस्ट क्या करती है, डिजीज़ के साथ फाइट करती है और हमारी बॉडी की में जो ह्यूमन बींग्स की बॉडी में एंटीबॉडीज हैं उनको क्या करती है, स्टिमुलेट करती है और फाइटिंग शुरू होती है। इसीलिए क्या ली जाती है, हम किसी भी फीवर में हम एंटीबायोटिक्स लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था, 1929 में पेनिसिलियम नाम की एक फंगी होती है, उस पेनिसिलियम नाम की फंगी से पेनिसिलिन नाम के एंटीबायोटिक को एक्सट्रैक्ट किया था, ठीक है। एंड then उसके बाद बहुत सारे एंटीबायोटिक्स बने, देखो हमने लिखे भी हैं, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन, ये क्या है, बहुत सारे एंटीबायोटिक्स हैं जो बैक्टीरिया एंड फंगी दोनों से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, ठीक है। जो क्या कर, करते हैं, प्लांट्स एनिमल्स में किसी भी डिजीज़ को चेक करके उसके अगेंस्ट फाइट करते हैं। इसी में मेडिसिनल यूज में ही क्या है, माइक्रो में वैक्सीन बनाई जाती है, ठीक है। वायरस के अगेंस्ट लड़ाई लड़ने के लिए एंटीबायोटिक्स और एंटीबायोटिक मेडिसिन का यूज नहीं किया जाता है, वायरस के लिए वैक्सीन प्रिपेयर की जाती है, ठीक है। और वैक्सीन को प्रिपेयर करने का काम स्मॉल पॉक्स में की जो वैक्सीन है, सबसे पहले एडवर्ड जेनर ने 1798, ठीक है, 1798 में एडवर्ड जेनर ने क्या किया था, वैक्सीन तैयार की थी, किसकी, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन को, ओके। तो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन को तैयार की है।
तो मोस्टली
तो मोस्टली जो डिजीजेज होती हैं वायरस से, उससे क्या ली जाती है, वैक्सीन ली जाती है। वो वैक्सीन क्या करती है, प्रिवेंशन करती है डिजीज से, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, वैक्सीनेशन, ठीक है। वैक्सीन लेना वैक्सीनेशन कहलाता है, ठीक है। चाइल्डहुड पीरियड में देखते भी हैं, बहुत सारे ऐड आते हैं, पोलियो, पल्स पोलियो अभियान, ठीक है। तो वो क्या कहती है, पहले वैक्सीन ले ली जाती है, जिससे क्या होता है कि जो पोलियो का वायरस होता है वो पैरालाइज नहीं करता है, हमारे ब्लड वेसल्स को नैरो नहीं करता है, ओके। नेक्स्ट हमारा जो friendly role है वो क्या है, इंक्रीज सॉइल फर्टिलिटी, ठीक है। तो जो microorganisms हैं जैसे राइजोबियम, राइजोबियम एक ऐसा बैक्टीरिया है जो सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है। हमको पता है कि एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन का अमाउंट सबसे ज़्यादा होता है, 78% नाइट्रोजन होती है। तो राइजोबियम क्या करता है, लेग्यूमिनस प्लांट यानी जो पल्स दालें वाली जो प्लांट्स होते हैं उनके रूट्स में रहता है और वहाँ से क्या करता है, एटमॉस्फेयर नाइट्रोजन को फिक्स करता है और नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है और प्लांट को नाइट्रोजन नाइट्रेट के फॉर्म में प्रोवाइड करवाता है, यानी कि नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलकर नाइट्रेट में प्लांट्स को, दाल वाली प्लांट्स को देता है कौन, राइजोबियम, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक प्रकार का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप हो गया और इससे क्या होगी, जो प्लांट्स हैं वो ग्रो करेंगे। अब ये जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मीन्स देखो दो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जब वो दोनों एक दूसरे के लिए बेनिफिशियल होते हैं, उसको हम सिम्बायोटिक रिलेशनशिप भी कहते हैं, उसी को हम म्यूचुअल रिलेशनशिप भी कहते हैं और उसको हम इस प्रोसेस को हम म्यूचुअलिज्म कहते हैं। मीन्स इसमें क्या करता है, राइजोबियम लेग्यूमिनेसी प्लांट्स राइजोबियम को अपनी रूट्स में रहने के लिए घर देते हैं। ओके, एंड ये तो हो गया लेग्यूमिनेसी का, यानी कि प्लांट्स का उनको अपने उसमें रूट्स में रहने देना। एंड राइजोबियम क्या करता है, नाइट्रोजन को फूड को नाइट्रेट में देता है एज ए फूड। तो दोनों का क्या हो गया, beneficial role हो गया। ओके, तो यही सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। Thanks for watching my video. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you again और समझें।